जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं isomerism in amines. बच्चों amines का ये सेकंड वीडियो है। पहले वीडियो में हमने एमीन के बारे में जाना था, उनके टाइप के बारे में जाना था। आज हम लोग जानेंगे कि गिवन अमीनो कंपाउंड में हम लोग कैसे isomerism को पहचानेंगे। Compounds having same molecular formula but different structures and properties are known as isomers and this property or phenomena as isomerism. आप जानते हैं कि ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम होते हैं लेकिन उनके स्ट्रक्चर अलग-अलग होते हैं, तो ये सारे कंपाउंड आइसोमर कहलाते हैं और वो प्रॉपर्टी या वो रीजन जिसकी वजह से ये स्ट्रक्चर अलग-अलग हुए हैं वो कहलाता है हमारा isomerism. Berzelius used the term isomer first in 1830. बच्चों याद रखिएगा 1830 में बर्जिलियस साइंटिस्ट ने सबसे पहले आइसोमर को रिपोर्ट किया था, बताया था। Amines show isomerism also, they show chain isomerism, position isomerism, metamerism, functional isomerism, stereoisomerism. Amino compound में पांच तरह की isomerism देखने को मिलती है, जिसमें पहली होती है चेन isomerism, दूसरी पोजीशन isomerism, तीसरी मेटामेरिज्म, चौथी फंक्शनल isomerism और पांचवी stereoisomerism. इन सबको हम लोग एक एक करके एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करते हैं। पहली लेते हैं chain isomerism. Compounds having same molecular formula but different structures due to different number of carbon atoms in the chain. बच्चों आप देखेंगे कि ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले तो सेम होते हैं लेकिन उन सब के स्ट्रक्चर में जो कार्बन की चेन होगी, जब उस चेन के अंदर कार्बन एटम का नंबर, उनकी संख्या यानी कार्बन की संख्या कम या अधिक होगी, अलग-अलग होगी, तो ये सारे स्ट्रक्चर कहलाएंगे चेन आइसोमर्स और ये गुणधर्म या रीजन प्रॉपर्टी कहलाएगी चेन isomerism. क्लियर नहीं हुआ सर? चिंता काहे करते हैं, एग्जाम्पल के साथ क्लियर करते हैं ना बंधु। बच्चों आप देख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रक्चर 1 2 3 जो हमने यहाँ पे ड्रॉ किए हुए हैं ये अमीनो कंपाउंड है। इन तीनों स्ट्रक्चर का molecular formula C four H eleven nine होगा, आप काउंट करके देख सकते हैं। चूंकि इन तीनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, क्लियर है, इसलिए ये आइसोमर्स कहलाएंगे। अब आपको यहाँ पे ये फोकस करना है कि इन तीनों आइसोमर्स में, इन तीनों स्ट्रक्चर्स में वो कौन सी चीज है जो इनको अलग बनाती है। तो अलग बनाने वाली चीज जो है वो है कि यहाँ पे अमीनो ग्रुप पे लगी हुई कार्बन एटम की चेन। देखिए यहाँ पे इस थर्ड कंपाउंड में दो कार्बन की चेन है, दूसरे वाले में तीन कार्बन की चेन है और पहले वाले में चार कार्बन एटम की चेन है। तो कार्बन परमाणु या कार्बन एटम की संख्या बदल रही है लगातार, इसलिए यहाँ पे इन तीनों के स्ट्रक्चर्स अलग-अलग हैं। ये तीनों आइसोमर जो हैं ये चेन आइसोमर्स कहलाएंगे।
क्या ये आपको क्लियर है? Second, position isomerism. Compounds having same molecular formula but different structures due to different position of NH2 group. बच्चों यहाँ पे गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड या amino कंपाउंड के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम होंगे, लेकिन वहां पर NH2 group का जो जुड़ने का क्रम होगा, जो उसकी पोजीशन होगी, वो अलग-अलग होगी। आइए एग्जाम्पल के साथ क्लियर करते हैं हम। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये तीन कार्बन की चेन है, इसमें पहले कार्बन पे लगा है NH2 group. दूसरे स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं तीन कार्बन की चेन है, लेकिन दूसरे कार्बन पे लगा है NH2 group. तो NH2 group इसमें पहले कार्बन पे लगा था, इसमें दूसरे कार्बन पे लगा है। क्लियर है? और इन स्ट्रक्चर, दोनों स्ट्रक्चर, दोनों amino कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला C3H9N होगा, इसलिए स्ट्रक्चर वन, स्ट्रक्चर टू, ये दोनों amino कंपाउंड कहलाएंगे पोजीशन आइसोमर्स, क्योंकि यहां पे इन दोनों में जो अंतर है वो है NH2 group की पोजीशन का। इसमें पहली पोजीशन पे था लेकिन इसमें दूसरी पोजीशन पे था। क्या ये पोजीशन आइसोमर्स आपको क्लियर हुए बच्चों? थर्ड लेते हैं जी metamerism. Compounds having same molecular formula but different structures due to different number of carbon atoms on either side of NH group. तो ध्यान रखिएगा, ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम होते हैं लेकिन उनके स्ट्रक्चर अलग-अलग होने का कारण ये होता है कि वहां पर NH group या amino ग्रुप के दोनों साइड कार्बन का नंबर अलग-अलग होता है, असमान होता है, डिफरेंट होता है, तब ये आइसोमर कहलाते हैं मेटामर्स और प्रॉपर्टी कहलाती है मेटामेरिज्म। आइए एग्जांपल से क्लियर करते हैं हम। क्या आप यहाँ पे ये स्ट्रक्चर वन और टू देख पा रहे हैं बच्चों? यहाँ पे आपको फोकस करना है कि NH group जो ये amino ग्रुप लगा है, इस amino ग्रुप के लेफ्ट साइड में तीन कार्बन आपको दिखाई दे रहे होंगे, राइट में एक, क्लियर है। दूसरे वाले स्ट्रक्चर में, दूसरे वाले amino कंपाउंड में NH group के दोनों साइड जो हैं दो दो कार्बन है। तो मैं आपसे पूछता हूं कि स्ट्रक्चर वन और दो में क्या NH group के दोनों साइड कार्बन एटम का नंबर सेम है? तो आंसर है नहीं, दोनों में कार्बन एटम सेम नहीं है। क्लियर हुआ? और अगर मैं पूछता हूं कि इन दोनों कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा, तो आप बोलेंगे जी हाँ ये सही है, इन दोनों ऑर्गेनिक कंपाउंड, दोनों amino कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला C4H11N होगा, इसलिए ये दोनों amino कंपाउंड आइसोमर कहलाएंगे। दोनों आइसोमर के अलग-अलग होने का, दोनों की स्ट्रक्चर अलग-अलग होने का रीजन आपको समझ में आ गया है कि NH group के दोनों साइड कार्बन एटम का नंबर अलग-अलग है, इसलिए ये आइसोमर कहलाएंगे मेटामर्स। क्लियर हुआ आपको? बात करते हैं फोर्थ टाइप की, फंक्शनल isomerism की। It is due to different degrees of amino group. बच्चों आपको याद है पहली वीडियो में आपने टाइप ऑफ amines देखे थे, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी। उन्हीं जो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी अमीन होते हैं उनको बोलते हैं टाइप को डिग्री ऑफ amino ग्रुप। तो यहाँ पे जो आइसोमर्स होंगे उनके अलग-अलग होने का जो रीजन रहेगा, उनके जो स्ट्रक्चर अलग-अलग होने का कारण रहेगा, वो रहेगा प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी amino ग्रुप का।
आप देख सकते हैं स्ट्रक्चर वन टू थ्री, यहाँ पे इन तीनों अमीनो कंपाउंड का molecular formula C three H nine N ही होगा, इसलिए ये तीनों आइसोमर कहलाएंगे। इन तीनों अमीनो ग्रुप में आपको एन एच टू ग्रुप की डिग्री या टाइप देखनी है, तो यहाँ पे ये प्राइमरी है, जिन्होंने पहले वीडियो देखी है उनको क्लियर जरूर होगा। सेकंड वाले में देखिए ये वाला अमीनो ग्रुप सेकेंडरी कहलाता है और यहाँ पे थर्ड स्ट्रक्चर में ये अमीनो ग्रुप टर्शियरी कहलाता है, लेकिन फॉर्मूला सेम है, स्ट्रक्चर अलग अलग है क्योंकि यहाँ पे डिग्री ऑफ अमीनो ग्रुप बदल गई है। ये तीनों स्ट्रक्चर, ये तीनों आइसोमर कहलाएंगे हमारे फंक्शनल आइसोमर, और ये जो कारण है जिसकी वजह से ये अलग-अलग बन रहे हैं, ये प्रॉपर्टी कहलाएगी हमारी फंक्शनल isomerism. बच्चों अब लेते हैं लास्ट वाली फिफ्थ isomerism, जिसका नाम है stereoisomerism in amines. When all the three alkyl or aryl groups in tertiary amines are different, then such amine is called chiral amine and show enantioisomerism. बच्चों याद रखिएगा stereoisomerism in amino compound में ये स्पेशल केस होता है। ये तभी पॉसिबल होगा जब आपका एमीन टर्शरी होगा और उस टर्शरी एमीन पर लगे हुए तीनों एल्काइल या एराइल ग्रुप अलग अलग होने चाहिए, तब वो एमीन हमारा कायरल एमीन कहलाता है और ये शो करता है एनेंसियोमेरिज्म। आइए एग्जाम्पल के साथ देखेंगे हम। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा टर्शरी एमीन है। टर्शरी एमिनो ग्रुप में यहाँ पे R one, R two, R three ये तीनों ग्रुप अलग-अलग लगे हुए हैं बच्चों, क्लियर हुआ। और ये इसका लोन पेयर है। बच्चों यहाँ पे याद रखिएगा ये एमीन जो है हमारा टर्शरी एमीन है। इस टर्शरी एमीन के स्ट्रक्चर हमने यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड बनाए हैं। इन दोनों स्ट्रक्चर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये होगा, दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है इसलिए दोनों आइसोमर्स कहलाएंगे। लोन पेयर जो होता है ये लगातार इन्वर्ट होता रहता है, अपनी पोजीशन को चेंज करता रहता है कुछ इस तरीके से। कैप को देखिए, व्हाइट पार्ट को फोकस कीजिएगा, ये देखिए व्हाइट पार्ट को फोकस कीजिए, व्हाइट पार्ट लगातार बदल रहा है, इन्वर्ट हो रहा है, उल्टा हो रहा है। क्या ये क्लियर है आपको? और ऐसा यहाँ पे भी लोन पेयर जो है ये स्विंग करता रहता है, अपनी पोजीशन को चेंज करता रहता है, जिसकी वजह से ग्रुप की पोजीशन भी बदल जाती है। और यहाँ पे इस टर्शरी एमीन के लिए दो स्ट्रक्चर संभव हो जाते हैं, ये दोनों फॉर्म में मिलता है, इसलिए स्ट्रक्चर वन और स्ट्रक्चर जो है टर्शरी एमीन के, ये हमारे आइसोमर कहलाते हैं। और बच्चों ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज के समान है। अगर यहाँ पे यहाँ पे एक मिरर लगा दे, दर्पण लगा दें, तो इन दोनों के स्ट्रक्चर में एक दूसरे की मिरर इमेज, प्रतिबिंब की छवि दिखाई पड़ेगी, एक दूसरे की मिरर इमेज जैसे महसूस होंगे। तो ये ऐसे आइसोमर कहलाते हैं एनेंसियोमर, जो एक दूसरे की मिरर इमेज होते हैं। क्या ये आपको क्लियर हुआ?
अब बच्चों ये नोट ध्यान रखिएगा, एंट्रेंस एग्जाम में काफी कॉमन क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस एमीन को देखिए, ये हमारा क्वार्टनरी अमोनियम आयन है। यहाँ पर नाइट्रोजन की चार वैलेंसी है और जब नाइट्रोजन की चार वैलेंसी होती है नाइट्रोजन पे प्लस चार्ज आता है, क्लियर है आपको। और ये जो हमारा क्वार्टनरी अमोनियम ग्रुप वाला कंपाउंड है ये एसिमेट्रिक है, असमान है, क्लियर है। यहाँ पे सी एस थ्री लगा है और यहाँ पे इथाइल लगा है, क्लियर। तो ये जो asymmetric quaternary ammonium group containing compound होगा ये भी हमारा स्टीरियो आइसोमेरिज्म शो करता है, ये कायरलिटी शो करता है, याद रखिएगा। तो दो तरह के कंपाउंड में हमको स्टीरियो आइसोमेरिज्म दिखाई देने को मिलेगी, एक होगा हमारा टर्शियरी अमीन और दूसरा होगा हमारा क्वार्टनरी अमोनियम ग्रुप वाले अमीनो कंपाउंड। बच्चों आज हमने अमीनो कंपाउंड्स में आइसोमेरिज्म के पांचों टाइप को डिस्कस किया एग्जाम्पल के साथ। होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा।